हाई फ्रेंट वेल्कम बैक तो आवर चैनल मिस्टर टाइकोंडों तो आज का वीडियो है वह हमारा होने वाला है काउंटर एटक की उपर टाइकोंडों में तो जैसे को आपनेट आ रहा है तो उसी टाइम आप जो कौन कौन से किक आप जो यूज कर सकते हैं टोटल में आपक एटक करोगे तो कुछ इस तरी के से जैसे आ रहा है एक जैसे आ आडएक तेक है इसे को थोड़ा सा था था फाइटिंग कर सकते हैं रेडी जैसे अटएक और जैसे पीख मार के वैसे आपको जो यूज ले लेना सेकेंड किक आप जो एटक करने तो यह हुआ हमारा फस्ट क complete चलते हैं second kick के तरह तो second kick जो है वो आपका roundos की तरह ही है बट आपको जो हलका सा knee को down side करना है और leg को upside रखना है कुछ इस तरीके से ठीक है तो उससे क्या होगा कि exactly आप माल सकते ठीक है तो इसी में थोड़ सा confuse हो जाते कॉस राउंडों जैसे नॉर्मल मारेंगे तो यह इधर लगेगा side में back में pointing नहीं मिलेगा तो आपको मारना क्या है यहाँ आपके opponent के side में ठीक है तो यह आपको थोड़ सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा अगर आप इसको regular practice करते रहोगे fighting के time पे तो आप जो अच्छे तरीके से इसमें pointing निकालना आप जोए शीख जाओगे तो यह हूँ हमारा second kick complete चलते आप तिसरे kick के तरफ तो third kick है वो हमारा है body hook यानि कि आपको जो front leg से यह है आपको यहाँ से निकाल के यह attack करना है simple से ठीक है यह है यह तो जैसे आपको opponent आ रहा है या फिर वो पैर उठाए रहा है पैर उठाना हलका सा ठीक तो इसी टाइम पर यह आप attack करके point ले सकते हो ठीक है तो इसी को हम थोड़ सा speed में करने के try करेंगे तो थोड़ सा distance जैसे distance complete हुआ यह है ठीक है ऐसा ह ठीक यह हुआ हमारा 3rd cake body hook अब चलते हमारा 4th cake के तरफ तो 4th cake जो है वो आपका easy है वो है आपका roundhouse जो की direct आपको जो है face पे attack करना है कुछ इस तरीकी से simple ठीक है वो face level में आपका stretching होना चाहिए जिसका link आपको नीचे description में मिल जाएगे stretching का तो simple सा है आपको front leg से यहां से उठाना है और direct face पे attack करना है तो पहले हाँ आप प्रैक्टिस नॉर्मली ऐसे कर सकते हो इसके बाद आप प्रैक्टिस जब fight practice करते हो उस ताइम पे आप जो इसको as a technique में यूज कर सकते हो fight technique में तो कैसे हम fighting इससांस में fight कर रहे है और जैसे आया यह जैसे आया यह ठीक है ठीक है तो body जितना हो सकते अपने opponent से दूर रखोगे उतना अच्छा होगा अगर आप छोटे height के हो तो आप close से करोगा अगर दूर मलकि आपका height लंबा है और opponent छोटा है तो आपको जो है अपने opponent को दूरी रखना ज्यादा बैटर रहता है बड़े लंबे वाले लोग को ठीक है वो आपका fight strategy है वो उसके उपर भी हम video जल्दी से जल्दी आएंगे फिलाला भी हमारा 14 kick complete हो गया अब चलते हमारा 5 kick के तरफ तो fifth kick है वो हमारा है face hook तो face hook में आपको simple ही क्या करना है अपने face level तक hook kick निकालना है जो कि आपका hook जो रह करके second जो आप फोल्ड करके तो वह आपके उपर मलकी situation को उपर depend करता है कि कैसे आप जो उसमें attack करते हो simply as straight है तो यहां पर है यह बाहर से निकाला और then attack ठीक है तो एक बार on the spot रखना मैं पहले दिखा देता हूं तो simply यह से है यहीं से यह ठेक है यह फिर से यह ठेक है यह हुआ आपको हलका boy down करना है केक ऊपर करना है तो इसी को आप जो टेक्निक जब आप fight कर टेक्निक करोगे उस टाइम आप कैसे use कर सकते हो वह देखते है और back तो distance cover जैसे ठेक फिर से आप यह आपको प्रैक्टिस करना है कि आप कैसे speed में जो है इसको cover कर सकते हो तो यह हुआ हमारा complete तो sixth और last kick जो है वह हमारा है x kick x kick में क्या करना है simple सा आपको यह आपका मालने जो opponent का face है तो kick यहां से उठाना है और direct यह ऐसे करके गिराना है यानि कि आपको यहां से pair इसके close से यहां पर जाएगा फिर दैन ऐसे करके touch करके लेकर आना है तो एक बार आपको जो दिखा देता हूं यह मालनों opponent का face है तो यहां है front leg यह cross then उठाते हुए यह drop ठीक है तो फिर से एक बार पैसे same रखो ठीक है यह हुआ हमारा यह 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 आपको ऐसे drop करना है ठीक है इसे को हम जो fight में कैसे use कर सकते एक बार check करते है ठीक तो इस तरह के साथ आपको जो है x cake complete हो जाता है और हमारा वीडियो भी यहीं पर over हो जाता है तो मिलते हैं जल्दी next video में new tutorial के साथ तो आज के लिए video यहें तक झाल